हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को इम्पोर्टेंट MCQ कराने वाले हैं। ये जितने भी इम्पोर्टेंट MCQ है इसे आप ज़रूर देखकर 4 मार्च को पेपर देने जाइएगा। और जितने भी MCQ कराएंगे 100% आने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है। आप सभी को टोटल 27 ऐसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे जो आपके 4 मार्च के पेपर में सेम टू सेम यही प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला नंबर का प्रश्न प्रारंभ होता है, ठीक है। यहाँ पे आपका क्वेश्चन है कि the young boy ran away, identify the adjective, यानी इस प्रकार से आपको वाक्य देगा, उसमें एडजेक्टिव पूछेगा कि एडजेक्टिव क्या होता है। यहाँ पे एडजेक्टिव का मतलब समझिएगा, एडजेक्टिव का मतलब होता है कि नाउन की विशेषता बताने वाले, नाउन की विशेषता, ठीक है, इसको समझ लीजिए, विशेषता, नाउन की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। जैसे इस वाक्य को पढ़िए, the young boy ran away, यानी कि लड़के की विशेषता क्या है यहाँ पे, यंग है ना, इसका मतलब यहाँ एडजेक्टिव क्या हो जाएगा, यंग हो जाएगा। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपके बोर्ड के एग्जाम में हमेशा वर्ब आइडेंटिफाई करने के लिए देता है कि वर्ब इसमें से बताइए कौन सा है, तो हमेशा सब्जेक्ट के बाद आगे आने वाला शब्द जो होता है हमेशा वर्ब हो जाता है। तो यहाँ पे वर्ब क्या है आपका, रैन जो है वर्ब है। तो ये जितने भी आपको पॉइंट बताएं, इस पॉइंट को आप जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला नंबर का क्वेश्चन, दूसरा नंबर का, कि Ramu was very laborious, identify the verbs, ठीक है, आपको वर्ब्स पहचानना है इसमें से। तो अभी बताएं कि जो आपका सब्जेक्ट रहेगा, ठीक है, उसके तुरंत बाद आने वाला जो शब्द रहेगा यही आपका क्या कहलाता है, वर्ब होता है। तो यहाँ पे वर्ब क्या है, वाज। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन कराएंगे आपके सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है वही करा रहे हैं, और इसको आप 5 से 10 मिनट देख लीजिए, आप इसमें से कल के पेपर में 100% क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। देखिए अगला है कि the noun form of strength is, यानी कि यहाँ पे बताना है कि स्ट्रेंथ जो है इसका नाउन के फॉर्म में कौन सा रूप होगा। तो स्ट्रेंथ का देखिए ऑप्शन दिया, स्ट्रेंथ या स्ट्रांगर होगा या स्ट्रांगेस्ट होगा या स्ट्रेंज हो जाएगा। देखिए यहाँ पे स्ट्रेंथ का जो नाउन फॉर्म होता है वो स्ट्रेंथ ही होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसके अलावा कुछ शब्द आपको बता देते हैं जो बोर्ड के एग्जाम में कई बार पूछा गया है। जैसे यहाँ पे सक्सीड, देखिए यहाँ पे सक्सीड, यहाँ पे सक्सीड देता है और इसका पूछता है नाउन रूप क्या होगा, तो इसका नाउन के रूप में आपको हो जाएगा सक्सेस, ठीक है, सक्सेस ये नाउन रूप है, ठीक है। तो इसका देता है और पूछता है नाउन रूप, तो नाउन रूप ये हो जाएगा। इसके अलावा एक शब्द और याद रखिएगा जो बार बार पूछता है, एक देता है क्लासीफाई, क्या देता है क्लासीफाई, ये देता है और इसका नाउन रूप पूछता है, तो नाउन रूप इसका क्लासिफिकेशन याद रखिएगा, ठीक है, क्लासिफिकेशन, फिकेशन, ठीक है। तो जो शब्द बताएँ इन शब्दों को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, बहुत ज़्यादा पेपर में आपके पूछता है, इसीलिए यहाँ पे आपको एक ही जगह बता दिए शब्दों को, ठीक है। अब देखिए आपका अगला नंबर चौथा नंबर का जो क्वेश्चन है क्या है कि he is eager dot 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 know his result. अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया है अबाउट दिया है, टू दिया है, इनटू दिया है, आप दिया है। यानी यहाँ पे आपको क्या करना है कि प्रीपोजिशन भरना है कि यहाँ पे प्रीपोजिशन आपका कौन सा सही होगा। तो ही is eager no, जब यहाँ पे एगर दिया है तो इसके तुरंत बाद आपका नो लग, टू लगता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका टू भरा जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा एक शब्द याद रखिएगा, जब आपको प्राउड ऑफ मिले, प्राउड, तो प्राउड के बाद हमेशा ओ एफ ऑफ प्रीपोजिशन लगता है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। जंप के बाद याद रखिएगा, जंप के बाद हमेशा क्या लगता है आपका इनटू लगता है, क्या लगेगा इनटू। कुछ प्रीपोजिशन ऐसे होते हैं कि जो आपको डायरेक्ट ध्यान देना पड़ता है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो क्वेश्चन है पांचवा नंबर का ध्यान दीजिएगा, क्या है, Sita has gone to school, change in the future perfect tense. आपको किसमें चेंज करना है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस में चेंज करना है। इस प्रकार से आपको एक वाक्य देता है, उसको अन्य टेंसों में चेंज करना रहता है, इस तरह इसके सामने ऑप्शन रहता है। तो आपको जिसमें चेंज करना रहता है बस उसकी सहायक क्रिया बस आपको पता होना चाहिए। देखिए फ्यूचर परफेक्ट टेंस की जो सहायक क्रिया होता है will have होता है और क्या होता है शैल हैव होता है, ठीक है। बस ये आप सहायक क्रिया जानते रहें कि हर टेंस का तो आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। Sita has gone to school, इसे बदलना है फ्यूचर परफेक्ट टेंस, इसका सहायक क्रिया will have शैल है। अब यहाँ पे देखिए will have तो दिया नहीं है तो ऑप्शन तो हो नहीं सकता, हैड दिया है तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा, विल दिया है तो ये भी नहीं होगा, आपको चाहिए will have या शैल हैव. तो यहाँ पे देखिए will have है तो इसका मतलब ये सही जवाब आपको क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको एक सेंटेंस देके उसको अन्य टेंस में पूछता है, इस पॉइंट को आप जरूर ध्यान दीजिएगा, ये बोर्ड के एग्जाम बहुत पूछा जाता है प्रश्न, ठीक है।
देखिए छठा नंबर का question, the boy helped the blind man identify the adjective. Adjective मतलब अभी बताएं कि नाउन की विशेषता बताने वाले शब्द को एडजेक्टिव कहते हैं। The boy help the blind man, यहाँ आदमी है, आदमी की विशेषता क्या है, ब्लाइंड मतलब अंधा है। यहाँ पे इसकी विशेषता क्या है, ब्लाइंड, तो यहाँ पे एडजेक्टिव क्या है, ब्लाइंड है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हेल्प्ड जो है ये आपका सब्जेक्ट के बाद तुरंत आया है, तो ये क्या हो जाएगा, वर्ब हो जाएगा, ठीक है। तो वर्ब और एडजेक्टिव आपको पहचान करना आना चाहिए, ठीक है। अगला देखिए सातवां नंबर का, यहाँ पे एक शब्द और याद रखिएगा, आपको बता देते हैं। एक होता है एडजेक्टिव हो गया, एक हो गया एडवर्ब। ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछ देता है कि एडवर्ब क्या होता है। देखिए एडवर्ब का मतलब होता है कि क्रिया की विशेषता बताने वाले, क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को एडवर्ब कहते हैं। जैसे आपका रहता फास्ट रहता, स्लो रहता, इस तरह, तो ये क्या हो जाता आपका एडवर्ब होता, ठीक है। तो क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द को एडवर्ब कहते हैं, इसको ध्यान दीजिएगा। और एडजेक्टिव जो होता है नाउन की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं, ठीक है। इन सबको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला देखिए आपका प्रश्न सातवां नंबर का है कि it has been raining, यहाँ पे मॉर्निंग दिया है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा हैज बीन दिया है, यहाँ पे क्या है हैज बीन और इसके बाद रेनिंग दिया है। तो यहाँ पे आपको याद रखना पड़ना पड़ेगा कि सिंस और मॉर्निंग से पहले हमेशा क्या आता है, सिंस आता है। क्या होता है, सिंस। जैसे मॉर्निंग आ जाए या आपका इवनिंग आ जाए या आफ्टरनून आ जाए, तो इससे पहले हमेशा क्या लगता है आपका सिंस लगता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, ठीक है, आठवां नंबर कि Sita is taking rest a tall tree. अब देखिए सीता जो है एक लंबे पेड़ के नीचे क्या रेस्ट माने आराम कर रही है। देखिए जब पेड़ के नीचे, जैसे ये आपका क्या है, मान लीजिए ये आपका पेड़ इस तरह है, ठीक है, इस तरह पेड़, यहाँ पे अब सीता बैठी है तो क्या है पेड़ के नीचे बैठी है ना, तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, अंडर, इन, अबाउट या विद इन। तो जब किसी वस्तु के नीचे कोई दूसरा वस्तु होता है तो वहाँ पे अंडर भरा जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। Sita is taking rest under a tall tree, मतलब सीता जो है एक लंबे पेड़ के नीचे आराम कर रही है, इसका अर्थ हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए नौ नंबर का, what is time your watch, ठीक है। ये क्वेश्चन तो तुम रट लीजिए कि what is time your watch, यानी कि आपसे कोई समय पूछता है आपकी घड़ी में तो वहाँ पे हमेशा बाई लगता है। क्या लगता है, तो बाई, तो यहाँ पे भरा जाएगा बाई, यानी कि what is time by your watch, यानी आपके घड़ी में कितना समय बजा है, तो यहाँ पे क्या लगता है आपका बाई लगता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है।
अगला देखिए कि a very beautiful temple is being build at Ayodhya. Identified adjective, adjective अभी बताए हैं कि नाउन की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं, एडजेक्टिव। जैसे देखिए टेम्पल है, टेम्पल की क्या विशेषता है, ब्यूटीफुल मतलब खूबसूरत है, ब्यूटीफुल मतलब खूबसूरत है। यहाँ पे ब्यूटीफुल क्या हो जाएगा, ये एक आपका एडजेक्टिव होगा, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगला नंबर का जो क्वेश्चन है ग्यारह नंबर का, my shoes are made leather, यानी मेरा जो शूज है, ठीक है, किसका बना है, लेदर का बना है। यहाँ पे मेड के बाद याद रखिएगा हमेशा जो प्रीपोजिशन आता है मेड ऑफ आता है, क्या आता है, मेड ऑफ। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो मेड के बाद हमेशा याद रखिएगा ऑफ आता है, या इसके अलावा याद रखिएगा जो प्राउड होता है, प्राउड के बाद भी हमेशा ऑफ ही प्रीपोजिशन आता है, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए आपका अगला नंबर का जो क्वेश्चन है बारह नंबर का कि the noun form of good, good का आपको पूछा है कि नाउन के रूप में क्या रूप होगा। तो गुड मतलब होता है अच्छा, ये एक एडजेक्टिव है, लेकिन इसका नाउन के रूप में क्या होता है, तो याद रखिएगा गुड्स हो जाता है। क्या होता है, गुड्स। इस गुड्स का मतलब होता है सामान, ठीक है, इस गुड्स का मतलब क्या होता है, सामान। नाउन फॉर्म, गुड का नाउन फॉर्म क्या होता है, गुड्स हो जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, ही सफरिंग फीवर, तो आप सभी को तो ये याद होगा सफरिंग के बाद हमेशा क्या लगता है, फ्रॉम लगता है। तो सफरिंग फ्रॉम फीवर होता है, तो सफरिंग के बाद हमेशा जो प्रीपोजिशन लगेगा आपका फ्रॉम फीवर। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सफरिंग के बाद याद रखिएगा फ्रॉम लगता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, she put the pen her pocket, यानी कि वह मतलब अपनी पेन पॉकेट में रखती है। जब देखिए पेन, जब बाहर से कोई वस्तु अंदर की ओर रखा जाता है तो वहाँ पे जो, जो पूरी जो प्रीपोजिशन आता है हमेशा इनटू आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, pen into, into her pen, तो हर पॉकेट, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। मतलब होगा कि वह अपनी पेन अपने पॉकेट में रखती है, तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, इनटू, ठीक है। अगला देखिए बारह पंद्रह नंबर का कि इट नॉट रेन यस्टरडे. अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया वाज है, डिड है, हैड है, वुड। अब यहाँ से क्या भरा जाएगा, यहाँ पे एक शब्द याद रखिएगा, यहाँ पे नॉट दिया है और यहाँ पे यस्टरडे। यस्टरडे देने का मतलब होता है कि पास्ट टेंस दिया है। अब यहाँ पे नॉट दिया है तो इसके पहले वाज, हैड, हैड, डिड और वुड में से क्या भरा जाएगा, तो डिड। इसका सही जवाब क्या होगा, डिड हो जाएगा, इसलिए कि यहाँ पे डिड नॉट भरा जाएगा ना, it did not rain yesterday हो जाएगा, ठीक है।
देखिए आपको इस ऑप्शन का क्लियर कर देते हैं। वाज तब लगता है जब आपका यहाँ पे रैन जो वर्ब है इसमें आईएनजी जुड़ा रहता है तो वाज लगता है। हैड तब लगता है जब इसका रैन का थर्ड फॉर्म दिया रहता है तब हैड लगाते हैं, ठीक है। तो क्लियर हो गया होगा, क्या लगेगा, डिड लगेगा। अगला क्वेश्चन देखिए आप सोलह नंबर का, his friend before he reached there, ठीक है। अब ऑप्शन दिया है कि गोज भरा जाएगा, वेंट भरा जाएगा, हैज गॉन भरा जाएगा या will be going भरा जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या भरा है, बिफोर है, इसके बाद दिया क्या, ही रिच्ड दियर दिया है ना, तो इसके पहले जब बिफोर है तो इसका मतलब यहाँ पे क्या भरा जाएगा आपका, ये हो गया आपका पास्ट परफेक्ट टेंस हो गया, पास्ट परफेक्ट टेंस। और पास्ट परफेक्ट में जब बिफोर लगता है तो इधर का टेंस जब आपका पास्ट इंडिफिनिट में है तो यहाँ का टेंस जो होगा पास्ट परफेक्ट में होगा। पास्ट परफेक्ट जब टेंस रहता है तो उसके साथ में सहायक क्रिया हैड आता है, पहले नंबर तो हैड ही आता है और वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। यहाँ पे देखिए आपके एक ही जगह सिर्फ हैड दिया और वर्ब का थर्ड फॉर्म भी दिया है, तो इसका मतलब सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, आफ्टर दे दे या बिफोर दे दे, आफ्टर दे या बिफोर दे, तो ये किसमें आपका आफ्टर या बिफोर आता है, तो पास्ट परफेक्ट टेंस के अंतर्गत आता है। और past perfect past perfect tense का जो सहायक क्रिया होता है वो हैड होता है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला देखिए सत्रह नंबर का कि I am proud my son. देखिए अभी आपको बार बार बता रहे हैं कि प्राउड के बाद हमेशा आप कौन सा प्रीपोजिशन लगाएंगे, ऑफ। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि I am proud of my son, ठीक है। देखिए अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन कि no sooner had he enter the room या डॉट डॉट ही वेंट। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जब नो सूनर रहता है तो आप वहाँ पे कंजक्शन के रूप में क्या लगाते हैं, then लगाते हैं, हमेशा then लगेगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, कि नो सूनर रहेगा तो आपको then लगाना है। अगला देखिए आपका क्वेश्चन जो है मिस स्पेल्ड से संबंधित आपको क्वेश्चन यहाँ पे दिया है कि मिस स्पेल्ड यहाँ पे कौन सा है। यहाँ पे दिया है बिलीव, फिर दिया है अचीव, डिसीव या रिसीव। देखिए यहाँ पे देखेंगे तो बिलीव का स्पेलिंग सही है, डिसीव का भी सही है, रिसीव का भी सही है, लेकिन अचीव का स्पेलिंग गलत है, आई ई भी ई होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अचीव का spelling A C H I E V E होता है, जो कि यहाँ पे दिया ई आई भी उल्टा दे दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए बीस नंबर का, one who can not speak, यानी कि इसको वन वर्ड में बताना है कि इस पूरे लाइन को एक शब्द में क्या कहेंगे। इसका अर्थ होता है एक जो बोल नहीं सकता है, जो बोल नहीं सकता है क्या कहलाता है, डम्ब कहलाता है। तो जो बोल नहीं सकता उसे क्या बोलते हैं, डम्ब, मतलब गूंगा। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि एक शब्द में one who can not be speak को एक शब्द में डम्प कहेंगे, और इसका अर्थ होता है एक जो बोल नहीं सकता है उसे हिंदी में क्या कहते हैं, गूंगा कहते हैं, इंग्लिश में डम्प कहते हैं। अगला देखिए इक्कीस नंबर का सवाल, कि the train will have left the station before, देखिए बिफोर आ गया ना, और यहाँ पे दिया क्या है, विल है, तो will have देने का मतलब ये कौन सा टेंस है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस है। जब ये फ्यूचर परफेक्ट में रहता है और यहाँ पे बिफोर रहे तो इसके आगे वाला जो टेंस रहता है प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में रहता है, तो ही दिया है। देखिए आपका जब प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस रहता है, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में आपका फर्स्ट फॉर्म आता है, उसके यस या यस लगता है, तो इसका मतलब रीच्ड तो लगेगा नहीं, रीच हो सकता है, हैड रीच्ड भी नहीं लगेगा। अब इन दोनों ऑप्शन में से देखिए कैसे पता करेंगे, तो ही क्या है आपका एक वचन है, एक वचन के साथ में यस या यस लगता है, तो इसलिए इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो बिफोर और आफ्टर को ध्यान में जरूर रखिएगा कि प्रेजेंट इंडिफिनिट दिया है कि पास्ट इंडिफिनिट दिया है, कौन सा टेंस दिया है उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन को ध्यान से लगाइएगा। ये आपके पेपर में हंड्रेड परसेंटेज जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं इसी में से आपके पेपर में देखने के लिए मिलेगा। अगला देखिए, if you do not do your work carefully, इसको एक शब्द में बताना है कि यहाँ एक शब्द में क्या होगा। यदि आप केयरफुली वर्क आप नहीं करते हैं तो उसे क्या कहेंगे, यानी कोई भी काम यदि कोई व्यक्ति करता है केयरफुली नहीं करता है तो उसे एक शब्द में क्या कहते हैं, तो उसे एक शब्द में कहते हैं लापरवाह। और लापरवाह को इंग्लिश में क्या कहते हैं, केयरलेस। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, केयरलेस। तो if you do not do your work carefully, यानी कि आप अपने कामों को केयरफुली ढंग से नहीं करते हैं तो आप लापरवाह कहलाएंगे, और लापरवाह को इंग्लिश में कहते हैं केयरलेस। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आप, मिस स्पेल्ड बताना है कि इसमें से स्पेलिंग किसका गलती है, डिस्टिंग्विश इसका गलती है, या एकम्प्लिश या पेरिश या पनिश। देखिए यहाँ पे देखें ये, ये और तीनों सही है, लेकिन यहाँ पे स्पेलिंग इसका मिस्टेक है। तो यहाँ पे डिस्टिंग्विश तो जी आई यू एस एच होता है ना, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए चौबीस नंबर का। ठीक है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ठीक है, कि Meera looks dot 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 her parents very well. अब यहाँ पे अप भरा जाएगा, इन भरा जाएगा, डाउन भरा जाएगा या आफ्टर भरा जाएगा। तो मीरा लुक्स यानी मीरा देखती है हर पेरेंट वेरी वेल, माने मीरा अपने माता पिता को बहुत अच्छे ढंग से देखती है। तो जब यहाँ पे लुक रहता है तो यहाँ पे क्या लगाएंगे, एट लगता है या आफ्टर लगता है। तो लुक के बाद क्या लगेगा आपका, आफ्टर। तो यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, Meera looks after her parents very well हो जाएगा। ठीक है, अगला पच्चीस नंबर का देखिए क्वेश्चन, पच्चीस नंबर का आपका क्या है कि as soon as I reached the school the bell. ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जब एज एज सून एज दिया रहता और यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, रीच्ड, यानी कि आपका प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस दिया है, क्या दिया है आपका प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस दिया है। The school the bell, तो इसके जब प्रेजेंट प्रेजेंट कर पास्ट इंडिफिनिट ना, तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस जब रहता है तो अगला टेंस का जो वर्ब रहता है वो भी आपका सेकेंड फॉर्म में ही रहता है। तो रिंग्स आपका तो फर्स्ट फॉर्म ये होगा नहीं, विल रिंग है होगा नहीं, हैज़ रंग भी नहीं हो सकता, तो क्या होगा, रैंग होगा। तो यहाँ पे सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपका रीच दिया कि इसमें प्रेजेंट मतलब पास्ट इंडिफिनिट का सेकेंड फॉर्म दिया है, तो इसके आगे वाला आगे आने वाला जो शब्द होगा उसका भी सेकेंड फॉर्म ही लगेगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए छब्बीस नंबर का, He had to re repent what he had done. यहाँ ऑप्शन दिया एट होगा, ऑफ होगा, ओवर होगा या फार होगा। तो देखिए इस प्रश्न का आपका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि he had to repent for what he had done हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए जो आपका लास्ट क्वेश्चन है और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वह सभी आपको कराए हैं। Which of the following words is misspelled, यानी कि मिस स्पेल्ड आपको शब्द बताना है कि इसमें से मिस स्पेल्ड क्या है। बिलीव, अचीव, रिसीव या डिसीव। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए बिलीव का स्पेलिंग क्या है, मिस स्पेल्ड है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट है। B E L I E भी ई होता है, जो कि यहाँ पे ई आई भी दिया कि जो कि गलत है। ठीक है, यहाँ पे आपका मिस स्पेल्ड पूछा है, मिस स्पेल्ड क्या है, आपका ए वाला ऑप्शन करेक्ट है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे 27 मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके इंग्लिश के ग्रामर के क्वेश्चन कराए हैं, जो आपके बोर्ड के एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन कल के पेपर में आपको देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दें।